बताएं कुशल, कौन सा stocks और किस पर होने वाली है डीलिस्टिंग?
Stock है Hexa Tradex. आप देखिए यहाँ पर 12 मार्च को इन्होंने डीलिस्टिंग करने की घोषणा कर दी थी और डीलिस्टिंग का जो इंडिकेटिव प्राइस इन्होंने रखा है वो एक सौ छप्पन रुपए प्रति शेयर का रखा गया है। अब आप देखिए यहाँ पर जिस तरह की आगे की वैल्यूएशन नजर आ रही है वो काफी कंपेलिंग है, क्योंकि जो इनकी इन्वेस्टमेंट होल्डिंग्स है कि दरअसल क्या हुआ था कि 2013 में इन्होंने नई कंपनी में कुछ शेयर्स ट्रांसफर कर दिए थे और, अ, लेकिन ये अभी भी उसको होल्ड करते हैं और उसकी फेयर वैल्यू अगर आप देखेंगे तो लगभग इन्वेस्टमेंट वैल्यू के हिसाब से साढ़े सात सौ रुपए प्रति शेयर बनती है। इनफैक्ट डिबेंचर्स भी इनके कुछ और उसकी वैल्यू भी एक सौ बीस रुपए प्रति शेयर बन रही है। तो कुल मिलाकर, अ, अगर आप इसको कैलकुलेट करेंगे तो जो अनुमानित फेयर वैल्यू बन रही है वो लगभग आठ सौ रुपए से हजार रुपए प्रति शेयर की है। और इनफैक्ट जितनी भी ये कंपनीज हैं, जिन्होंने, जिनकी भी इनकी इसमें होल्डिंग्स हैं, जिनकी इन्वेस्टमेंट्स हैं, वहां से डिविडेंड्स भी कंपनी को आते हुए मिले हैं। और लगभग अगर आप पिछले 10 सालों में देखेंगे, 2013 में जो ट्रांसफर किया था इन्होंने, उसके बाद 300 से 400 करोड़ रुपए का डिविडेंड भी इनको मिला होगा। तो उसकी भी अगर आप टोटल वैल्यू करेंगे तो लगभग आप मौजूदा मार्केट कैप देख लीजिए 1250 करोड़ रुपए का है और उसके मुकाबले यहां पर जिस तरह की अनुमानित फेयर वैल्यू आ रही है वो 4500 से करोड़ से 5500 करोड़ रुपए की आ रही है। और अगर आप टोटल नंबर ऑफ शेयर्स, अ, देखेंगे तो यहां पर 5.5 करोड़ शेयर्स है। तो उस हिसाब से पर शेयर वैल्यू जो बनकर आ रही है, जो फेयर वैल्यू बनकर आ रही है, वो 900 रुपए से 1000 रुपए की है।
900 से 1000 रुपए
900 से 1000 रुपए की है।
और डीलिस्टिंग के इंडिकेटिव प्राइस क्या दिए?
एक सौ छप्पन।
एक सौ छप्पन रुपए की इंडिकेटिव प्राइस है, 900 से 1000 रुपए की फेयर वैल्यू। गजब है।
यहाँ से भी चार गुना।
और ये भी एक जिंदल ग्रुप की कंपनी आई थिंक, राइट?
हम्म
हाँ, ओपी जिंदल ग्रुप।
हाँ, क्योंकि पहले भी आपको याद होगा हमने दो जिंदल ग्रुप की कंपनियों पर रिसर्च करके आपको रखा था कि किस तरह से फेयर वैल्यू के मुकाबले में काफी कम प्राइस पर इंडिकेटिव ऑफर दिया गया था और दोनों stocks में आपको जबरदस्त एक्शन दिखा भी और दोनों में मेरे ख्याल से डीलिस्टिंग ऑफर फेल भी हुआ।
हम्म जी। फेल हो गए, दोनों में फेल हो गए।
आ, इस बात की पूरी संभावना है फिर यहाँ पर भी ऐसे ही हो, क्योंकि जाहिर सी बात है कि अगर वैल्यू 4 गुना 5 गुना है तो फिर, और 2012 से कंपनी ने कोई डिविडेंड नहीं दिया है, राइट,
हम्म
नहीं, वो डिविडेंड
जबकि कम से कम 300-400 करोड़ रुपए तो डिविडेंड इनको आया है, राइट।
हम्म करेक्ट।
सो ऐसे केसेस में ये बहुत जरूरी है प्रमोटर्स के लिए कि जब आप डीलिस्टिंग करवा रहे हो, डीलिस्टिंग करवाने का मतलब है कि कंपनी को आप प्राइवेट कर रहे हो पब्लिक से वापस, यानी कि रिटेल शेयर होल्डर्स के उसके बाद कोई मायने नहीं रह जाते।
हम्म
सो दो चीजें होनी बहुत जरूरी है इस तरह के केसेस में।
जी।
पहली तो ये कि आप जब पूरी कंपनी को खरीद रहे हैं तो रिटेल इन्वेस्टर्स को जरूर रिवॉर्ड करें जिसके वो हकदार हैं।
हम्म यस करेक्ट।
2012 से 2022, 10 साल में आपने कुछ नहीं दिया, न डिविडेंड न कुछ कैश आया वो भी पड़ा है, ठीक है।
कुछ नहीं किया। हम्म हम्म
तो कम से कम अगर आप डीलिस्टिंग करवाना चाहते हैं तो फेयर प्राइस पे कराएं।
हम्म।
अच्छा, यहाँ तो सारे इन्वेस्टमेंट्स ही है ना, तो इन्वेस्टमेंट्स तो आपके मार्केट प्राइस पे पता चलता है और काफी कम लिस्टेड कंपनी में इन्वेस्टमेंट है, है ना कुशल?
जी। हम्म।
यस सर, काफी सारी लिस्टेड कंपनियों में है इनकी इनके
तो आप आराम से आज की प्राइस पर निकाल सकते हैं कि लिस्टेड प्राइस पर, लिस्टेड कंपनी के प्राइस पे क्या फेयर वैल्यू है।
बिल्कुल।
सो, या तो आप फेयर वैल्यू पर अगर प्रीमियम ना भी दें, कम से कम फेयर वैल्यू तो दें।
एब्सोल्युटली।
और अगर फेयर वैल्यू ना दें और डीलिस्टिंग ऑफर फेल हो जाए तो तुरंत आपको बायबैक करना चाहिए अच्छे दाम पर जिस पर बुक वैल्यू है। बुक वैल्यू भी चार सौ रुपए इसकी,
हम्म।
चार सौ
जो लास्ट हमें पता चली थी उसकी book value.
जी।
So I think इस तरह की कंपनियों के बारे में कुछ ना कुछ नए नियम बनने चाहिए।
हम्म।
एक नियम जो सबसे बढ़िया बन सकता है दीप, जो मुझे लगता है जो होना चाहिए, रिवर्स ऑफर।
जी। जी। हाँ।
जिस इंडिकेटिव प्राइस पर प्रमोटर्स अपनी डीलिस्टिंग कराना चाहे, क्या उसी प्राइस पर अगर कोई बड़ा इन्वेस्टर आ जाए, कोई प्राइवेट इक्विटी इन्वेस्टर या कोई दूसरा कॉर्पोरेटर, वो कहे कि मैं आपकी कंपनी लेना चाहता हूं, आपकी जो प्रमोटर शेयर होल्डिंग वो बेच दो, क्या सतासी रुपए पचास पैसे पे अनिल अग्रवाल साहब वेदांता बेचते
करेक्ट। हम्म। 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 करेक्ट। वो मुझे दे दो, तब क्या करोगे? हाँ। <laughs> बड़ा सवाल है।
है ना?
हाँ, नहीं है।
कभी नहीं होता है।
या क्या ये जो इंडिकेटिव प्राइस कितना एक सौ पचास साठ रुपए, एक सौ
हाँ।
एक सौ छप्पन रुपए है।
छप्पन रुपए, या एक सौ छप्पन कोई भी ले लेगा एक सौ छप्पन रुपए में, जहां पे बुक वैल्यू चार सौ रुपए, मार्केट वैल्यू नौ सौ से हजार रुपए आती है।
हम्म। करेक्ट।
हो सकता है हमारी कैलकुलेशन उन्नीस बीस हो, हम तो चाहते हैं मैनेजमेंट आकर बात करें, कई बार मैनेजमेंट आते नहीं, बात नहीं करते, लेकिन ये वो कंपनियां जिनमें वैल्यू है और ये इस तरह का कोई ना कोई नियम सेबी को बनाना चाहिए जिसमें है ना, ताकि तभी प्रमोटर आपको है ना सही वैल्यू।
जी।
पूरी दुनिया भर में देखिए, जब कंपनियां डीलिस्टिंग होती है तो एक प्रीमियम देती है, राइट?
जी। एब्सोल्युटली।
एलन मस्क साहब जैसे आदमी ने ट्विटर को प्रीमियम देके खरीदा है भाई, है ना?
Thirty eight percent. हम्म।
तो ये कंपनियां तो क्या, ये तो फेयर वैल्यू से वन फोर्थ पे क्यों?
करेक्ट।
सो I think ये समय आ गया कि इस तरह का कोई ना कोई नियम होना चाहिए जिसमें काउंटर ऑफर आए कि चलो मान लिया फेयर जिस प्राइस पे आपने दिया उससे दस परसेंट बीस परसेंट कोई भी फॉर्मूला बना दे, उसके ऊपर तो आपको देना ही पड़ेगा, तभी जाके प्रमोटर फेयर वैल्यू का आपको ऑफर देंगे और तभी रिटेल इन्वेस्टर।
हम्म। करेक्ट। देना ही चाहिए, बिल्कुल सर। हम्म।
नहीं तो क्या किस, किसी आदमी ने दस साल तक शेयर रखा, एक सौ छप्पन रुपए में डीलिस्ट हो गया, वो अगली बार Stock market में आएगा नहीं, वो
हम्म। हम्म। नहीं आएगा, बिल्कुल।
सही बात।
बोलेगा कि हजार रुपए का माल मेरा एक सौ छप्पन रुपए में चला गया, मैं ऐसे मार्केट में क्यों इन्वेस्ट करूं, करेक्ट?
मैं क्यों आऊं? करेक्ट, एब्सोल्युटली।
और ये तो क्लियर कट है, वैल्यूएशन रिपोर्ट बनवाइए किसी अच्छे सी ए से, रखिए सबके सामने कि फेयर वैल्यू ये होती है, लाने दीजिए, करेक्ट?
हम्म। हम्म। उस पर लेकर आइए, बिल्कुल।
और फिर उस फेयर वैल्यू के ऊपर आप क्या प्रीमियम देना चाहते हैं डीलिस्टिंग करवाने की,
हम्म।
करेक्ट।
लिस्टिंग करवाने की प्रीमियम है तो डीलिस्टिंग करवाने की भी प्रीमियम होनी चाहिए।
होनी चाहिए hundred percent.
I think वक्त आ गया इस तरह के नियमों में ध्यान देने की जरूरत है। I am sure जिस तरह से बहुत सारे मोर्चों पे सेबी में बढ़िया एक्शन हो रहा है, बढ़िया काम हो रहा है, इस पर भी होगा और रिटेल इन्वेस्टर्स के फेवर के लिए बहुत अच्छी चीजें आएंगी।
हम्म।
और मुझे कहते हुए ये अच्छा लग रहा है कि पिछली बार भी जब हमने इस तरह की डीलिस्टिंग वाले ऑफर्स की हमने बात की तो रिटेल शेयर होल्डर समझे कि वाकई में फेयर वैल्यू क्या होती है और कि नहीं।
बिल्कुल। समझे थे, बिल्कुल सर। हम्म।
तो क्या होता है, आप औने पौने दामों में शेयर बेच जाते हैं।
हम्म।
आप किसी कंपनी के शेयर इसीलिए खरीद कर रखते हैं कि जिस दिन वैल्यू अनलॉकिंग होगी उस दिन मुझे पूरे पैसे मिलेंगे।
बिल्कुल।
जब वैल्यू अनलॉकिंग का वक्त आए तब भी कुछ ना मिले तो फिर आदमी पैसा लगाए क्यों? तो I think ये बहुत इंटरेस्टिंग रिसर्च आपने रखी है और I am sure इन्वेस्टर्स को समझ में आएगा कि 800 से हज़ार रुपए की वैल्यू वाली कंपनी की फेयर इंडिकेटिव प्राइस एक सौ छप्पन रुपए कैसे हो सकती है। 12 मार्च को डीलिस्टिंग का ऐलान किया था। डीलिस्टिंग की ये ऑफर, टेंडर ऑफर करने की डेट शायद नज़दीक में ही है मेरे ख्याल से आती हुई दिख रही है। तो जब भी आप टेंडर करें शेयर तो सोच समझ कर करें कि आपको किस तरह से करना है। ये है इंटरेस्टिंग रिसर्च आपके लिए। कुशल, बहुत ही बेहतरीन रिसर्च आपने सामने रखी है और हमारी पूरी टीम ने इसमें सहयोग दिया है। तो और इस तरह की दीप एक चीज़ बताऊं, इस तरह की रिसर्च करने में पसीने छूट जाते हैं।
हम्म एब्सोल्युटली सर, एब्सोल्युटली।
और जैन साहब, आप भी आप भी अनजाने शेयर आप काफ़ी डिटेल में पढ़ते हैं, रिसर्च करते हैं, इस कंपनी को भी करेगा। 2012 की एनुअल रिपोर्ट जाकर देखनी पड़ी थी और कितना टाइम जाता है।
हम्म
उन 2012 के इन्वेस्टमेंट इन्होंने किसी एक दूसरी कंपनी में ट्रांसफर कर दिया विद कंप्लीट इकोनॉमिक इंटरेस्ट इसी कंपनी में रखते हुए। 2012 से 10 साल में कोई डिविडेंड नहीं दिया, ठीक है।
जी।
अब डीलिस्टिंग हो रही, उसकी फेयर वैल्यू निकालो, उस समय जो इन्वेस्टमेंट थे कितना डिविडेंड आया होगा, डिबेंचर्स कितने होल्ड कर रहे हैं, ये सब करके निकालने में जान निकल जाती है।
करेक्ट सर, बिल्कुल
बहुत, मतलब बहुत मेहनत का काम है, आसान नहीं है।
बहुत मेहनत है, एब्सोल्युटली सारी डिटेल्स निकालनी पड़ती हैं।
<laughs>
लास्ट टाइम हमने जिंदल फोटो और जिंदल पॉली इन्वेस्ट पर निकाले थे और दोनों के फिर ऑफर्स
एग्जैक्टली, बिल्कुल दोनों के ऑफर फिर फेल हुए हैं। तो ये है आपके लिए बड़ी और बेहतरीन रिसर्च Hexa Tradex पर। जैन साहब, कोई विशेष टिप्पणी आपकी?
नहीं नहीं, बहुत सही कहा आपने अनिल जी, और आपने जो एक रिवर्स ऑफर वाली बात कही वो बहुत ही वैलिड है। और मुझे अब कई बार जैसे पहले आईपीओ की प्राइसिंग होती थी और सेबी के पहले की बात कर रहा हूं मैं 1992 में, अब ये जो बायबैक और ये जो डीलिस्टिंग वाली चीजें हैं इन सब पे भी थोड़ा सा मुझे लगता है कि कुछ होगा, क्योंकि ये तीसरी बार हो रहा है और नलवा सन्स इसमें प्रमोटर, वो भी एक होल्डिंग कंपनी, फिर ये इन्वेस्टमेंट है इसमें, सो, uh, सही तो नहीं है जिस तरीके की बुक वैल्यू है और बुक वैल्यू के सामने ऐसी प्राइस आप ऑफर कर रहे हो, अननेसेसरली टाइम वेस्टेज वाली बात है। But hats off to Zee Business, आपको और आपकी टीम को अच्छी रिसर्च ला के एटलीस्ट हम अवगत करवा रहे हैं। कई इन्वेस्टर्स ऐसे होते हैं, इवन राइट्स इश्यूज में होने लग गए, अजीब अजीब ओने पौने भाव पे राइट्स लाते हैं, प्रमोटर जानते हैं कि 2-3% लोग तो ऐसे होते हैं जो इनएक्टिव होते हैं, 2-3% डेड शेयर्स होते हैं, तो इन सब का कहीं ना कहीं आर्बिट्राज कुछ ना कुछ देखने को मिल रहा है सिस्टम में। तो मुझे लगता है कि इसके ऊपर बहुत गहराई से कहीं ना कहीं, और सेबी जैसा कि आपने कहा कि काफी सारे मोर्चों पे इतने बड़े-बड़े डिसीजंस इन दिनों में आ रहे हैं, तो यहाँ पे भी अछूता तो ये भी नहीं होगा, कुछ ना कुछ इस पे भी आएगा ही।
बिल्कुल, तो चलिए आशा करते हैं कि यहाँ पर भी आप थोड़ा निवेशकों के हित में ये ऑफर आए, एटलीस्ट फेयर वैल्यू और उसके बाद प्रीमियम दिया जाए।